हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों आज आप लोगों का math का एग्जाम था और आशा करता हूं आप सभी का math का एग्जाम बहुत ही बढ़िया गया होगा। दोस्तों अगर आप लोग तीन दिन जो वीडियो अपलोड किए थे वो अगर सिर्फ देख लेते तो बहुत अच्छा गया और मैक्सिमम बच्चों के यहाँ पर एग्जाम अच्छा गया, जैसे मैंने रिव्यू करके पता किया। चलिए दोस्तों सभी का answer key देख लेते हैं और जल्दी से मिला लीजिए किसका कितना आ रहा है और सभी को शेयर कर दे, सभी को मिला ले। और कमेंट में जरूर बोलिएगा कि आपका 40 में से ऑब्जेक्टिव में कितना नंबर आ रहा है और सब्जेक्टिव में कितना नंबर आ रहा है, सब्जेक्टिव जो आप बनाए थे। चलिए देखते हैं सभी का आंसर फटाफट से और सभी को दोस्तों को शेयर कर दीजिए, सभी को अपना अपना नंबर मिला ले और कमेंट सेक्शन में अपना नंबर छाप दे। चलिए देखते हैं क्या क्या आंसर है। और पहला सवाल देखिए यहाँ पर 120 का अभाज्य गुणनखंड पूछा है दोस्तों, तो इसका जो एक का सही उत्तर हो जाएगा एक ही हो जाएगा, यानी कि दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच। इसको जब गुना कीजिएगा तो 120 आ जाएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ चौबीस, चौबीस पच्चीस एक सौ बीस, यानी कि ऑप्शन एक बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभाज्य गुणनखंड दिया हुआ है आपका, इसका मान क्या होगा? तो इसका मान दोस्तों हो जाएगा दो का ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए तो अगला सवाल चलते हैं, तीन नंबर सवाल देखिए यहाँ पर बोला है छः और बीस का एचसीएफ निकालने, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि महत्तम समापवर्तक निकालने बोला था, तो तीन का दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा दो, यहाँ पर इसका एचसीएफ दो निकल कर सामने आएगा। अगला सवाल चार नंबर देखिए, किसी पूर्णांक m के लिए प्रत्येक विषम संख्या का रूप है, तो इसका दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ये विषम संख्या का रूप है, इसमें आप कुछ भी m का वैल्यू पुट कर दीजिए विषम संख्या ही हमें मिलेगा, समझ गए। पांच नंबर सवाल देखिए क्या बोला है, y equal P x का ग्राफ दिया हुआ है, बहुपद पी एक्स के शून्यकों की संख्या है। बहुत आसान सवाल पूछा है दोस्तों आप लोगों का इस बार, देख सकते हैं इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन, यानी कि पांच का ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला है, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का शून्यक है, तो इसका दोस्तों शून्यक हो जाएगा आप लोग का रूट थ्री और माइनस रूट थ्री, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही हो जाएगा। ये दोस्तों क्वेश्चन नंबर था आप लोग का छः, तो छः का ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल दोस्तों सात नंबर देख लीजिए क्या बोल रहा है आप लोग का, ये बोल रहा है कि एक द्विघात बहुपद जिसके शून्यकों का योग तथा गुणनफल दिया है माइनस तीन और दो, तो द्विघात इसमें बहुपद क्या होगा? तो सात का देखिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि x square plus three x plus two is the right answer. Next question हम लोग का आठ नंबर देखिए, यदि a one by a two equal b one by b two not equal to c one by c two समीकरण दिया है आपका दो गो का हल होगा, ठीक है, का हल क्या होगा इस प्रकार कंडीशन तो दोस्तों आपको पता होता है, इस प्रकार की कंडीशन में कोई हल नहीं होता, यानी कि ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा आठ नंबर का। नौ नंबर सवाल देखते हैं दोस्तों, नौ नंबर में बोल रहा है कि रैखिक समीकरण, दो समीकरण दिया है का हल होगा, इसका हल क्या होगा? तो नाइन नंबर आप लोग निकाल लीजिएगा, इसका सही उत्तर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि x बराबर दो आएगा और y बराबर माइनस एक आएगा, नौ का ऑप्शन एक बिल्कुल सही हो जाएगा। दस नंबर देखते हैं, रैखिक समीकरण युग्म जिसका हल होता है, रैखिक समीकरण युग्म जिसका हल होता है क्या कहलाता है? जिसका हल होता है दोस्तों उसको संगत बोलते हैं और जिसका हल नहीं होता उसको असंगत बोलते हैं। आगे देखिए क्या होता है, ग्यारह नंबर समीकरण युग्म दिया हुआ है आप लोग का, दो को समीकरण दिया हुआ है में कितना हल होगा, ठीक है, कितना हल होगा इसमें आप लोग कंडीशन पता होगा, कंडीशन याद रखे होंगे, मैं बताया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा ग्यारह का ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा, यानी कि एक हल होगा इसका, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों और अगला सवाल हम लोग देखते हैं क्या है।
ग्यारह का ऑप्शन नंबर एक सही है। बारह नंबर देखिए क्या बोल रहा है दोस्तों, बारह नंबर समीकरण निकाय two x plus y minus six, दो समीकरण दिया है कि अद्वितीय हल होने के लिए के का मान है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग के का मान अद्वितीय हल कब होता है, जब आपको पता है जब a one by a two not equal to b one by b two हो जाए। दोस्तों ये एक क्वेश्चन में गलती दिया हुआ है, झारखंड बोर्ड एक क्वेश्चन यहाँ पर गलत किया है। क्यों? क्योंकि यहाँ देखिए a one by a two मतलब दो बटे दो मतलब एक बटे एक आ रहा है, ठीक है। मतलब इसमें जो है के का वैल्यू ए, के का वैल्यू ऐसा क्या हो कि एक बटा एक नहीं होगा, तो सिर्फ एक ही चीज़ में दोस्तों नहीं होगा, जो कि है आप लोग का माइनस वन अगर आप पुट कर दोगे तो माइनस वन पुट करोगे तो यहाँ पर एक बटा एक हो जाएगा। तो ये होने से दोस्तों अद्वितीय हल नहीं होता है। तो क्वेश्चन यहाँ पर फॉल्ट है, ये सारा जो ऑप्शन है सभी को इसमें सेटिस्फाई कर जाएगा, मतलब a one by a two not equal to b one by b two हो जाएगा, ठीक है, सभी इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी। और इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है कि अद्वितीय हल होने के लिए के का मान क्या होना चाहिए, तो के का मान आप ये भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो, सिर्फ इस मान पर नहीं होगा। मतलब क्वेश्चन को यहाँ लिखना चाहिए कि अद्वितीय हल होने के लिए के का मान क्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये सही होता, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में गलत दिया हुआ है, तो समझ गए। तो मुझे तो दोस्तों ये क्वेश्चन गलत लग रहा है, आप लोग कमेंट करके बोलोगे क्या सही है कि नहीं क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए तेरह नंबर, यदि रैखिक समीकरणों के कोई युग्म असंगत है तो इसके आलेख की रेखाएं होंगी। तेरह नंबर सवाल देखिए, इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन, समांतर, ठीक है, असंगत होता है तो समांतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर, निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण नहीं है। चौदह नंबर सवाल देखिए, तो इसमें ऑप्शन नंबर दो जो है दोस्तों वो आप लोग का द्विघात समीकरण नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो जो है द्विघात समीकरण नहीं है, द्विघात समीकरण नहीं होगा, बाकी सब द्विघात समीकरण हो जाएगा। अगला सवाल देखिए पंद्रह नंबर, द्विघात समीकरण का विविक्तकर है, विविक्तकर यानी कि डी निकालने बोला है दोस्तों, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पंद्रह का एक और ऑप्शन भी एक। सोलह नंबर चलिए देखते हैं क्या बोल रहा है सोलह नंबर में। सोलह नंबर में बोल रहा है x square plus b x plus c बराबर जीरो के दो बराबर वास्तविक मूल होगा यदि क्या डी का वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए, यानी कि b square four C zero, यानी कि सोलह का तीन, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह नंबर सवाल देखिए दोस्तों, कल मैंने ये आप लोगों का द्विघात समीकरण रात को एक वीडियो अपलोड किया था, बीस मिनट का वीडियो था, अगर आप उसको सिर्फ देख कर चले तो सात नंबर कंफर्म कर लेते। मैंने सात कल रात को ही बताया था कि इस वीडियो को काफ़ी महत्वपूर्ण है, करीब चालीस से पचास हज़ार बच्चे उस वीडियो को कल देखे सिर्फ दस घंटे के अंदर में, समझ रहे हो, इतने बच्चे देखे और वो लाभान्वित हुए हैं। अगर आप भी देखेंगे तो जरूर अच्छा गया होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, द्विघात समीकरण दिया हुआ है कि मूलों की प्रकृति क्या होगी। सत्रह नंबर का ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही हो जाएगा, इसका मूल निकालिएगा डी वास्तविक और असमान होगा, यानी कि डी का वैल्यू जीरो से बड़ा आ जाएगा। अगला सवाल देखिएगा अठारह नंबर द्विघात समीकरण दिया है कि मूल समान है तो के का मान क्या होगा। अठारह नंबर देख लीजिए, मूल समान होगा तो के का मान क्या होगा, तो दोस्तों के का मान हो जाएगा रूट के अंदर से निकलेगा इसलिए प्लस माइनस होगा और टू रूट सिक्स हो जाएगा। उन्नीस नंबर सवाल देख लीजिए दोस्तों, उन्नीस नंबर बोल रहा है यदि द्विघात समीकरण इतना के मूल का एक मूल माइनस दो है। दोस्तों कल ही मैंने ये वाला सवाल बताया था, इस प्रकार के एक सवाल बताया था आप लोगों को, अगर उसको देखे होंगे तो बिल्कुल सही किए होंगे। तो के का मान क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका निकाल लीजिएगा, के का मान जो होगा दो हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही हो जाएगा। समझ गए। आगे देखते हैं बीस नंबर सवाल क्या बोल रहा है, देखिए द्विघात समीकरण दिया है का मूल होगा, द्विघात समीकरण का मूल क्या होगा दोस्तों, तो इसका मूल होगा दो बटे तीन और माइनस एक बटे दो, यानी कि मूल यानी कि एक्स का वैल्यू दो बटे तीन हो जाएगा और एक बटे माइनस एक बटे दो हो जाएगा। इक्कीस नंबर देखिए एपी का बहुत आसान आसान सवाल था, मतलब जितना मॉडल पेपर में था ना उससे भी इजी सवाल आप लोग एग्जाम में पूछा गया है। तो ऑब्जेक्टिव में तो 40 में 40 आप लोग को उठाना चाहिए, सभी का 40 में 40 आना चाहिए ऑब्जेक्टिव में। आगे देखिए क्या है, एपी का सार्वंतर क्या है, तो सार्वंतर बस माइनस कर दो यार, हो जाएगा सार्वंतर जीरो आता है, तो इक्कीस का नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री, समझ गए। बाईस नंबर चलिए देख ले दोस्तों, बाईस नंबर क्या बोल रहा है कि एपी का प्रथम पद दस और सार्वंतर है तो दूसरा पद क्या होगा, दोनों को जोड़ दो, सार दूसरा पद ए प्लस डी होता है तो दोनों को जोड़ोगे तो बीस सही उत्तर मिल जाएगा, यानी कि बाईस का जो ऑप्शन दो बिल्कुल सही हो जाएगा। तेईस नंबर सवाल क्या बोल रहा है देखिए, एक एपी में यदि ए बराबर सात, डी बराबर तीन और एन बराबर आठ, तब ए एन का मान क्या होगा। दोस्तों ए एन का वैल्यू होता है A plus N minus one into D, इसको जब सॉल्व करोगे तो तेईस का आंसर आप लोग का निकल कर सामने आ जाएगा अट्ठाईस, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों चौबीस नंबर क्या पूछा है, तीन के प्रथम पांच गुणजों का योग, इसमें दोस्तों पदों का योग वाला फॉर्मूला लग जाएगा, यानी कि S N equal to N by two into two A plus N minus one into D, तो चौबीस का जो सही उत्तर हो निकल कर सामने आएगा वो हो जाएगा पैंतालीस, आपका बिल्कुल परम सत्य उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पैंतीस सॉरी पच्चीस नंबर, सभी वृत्त होते हैं समरूप। दोस्तों त्रिभुज का मैंने एक स्पेशल वीडियो अपलोड कर दिया था, सारा चैप्टर का मैंने स्पेशल वीडियो अपलोड किया था ऑब्जेक्टिव वाला, तो उसको अगर आप लोग देख लेते दो या तीन दिन तो एक भी नंबर आपका नहीं करता और कटेगा भी नहीं क्योंकि आप लोग देखे हैं। आगे देखिए छब्बीस नंबर सवाल क्या है, एक दो समांतर दिया हुआ है, यहाँ पर बोला है बीसी का मान क्या होगा, तो यहाँ एक का डबल दो है तो डेढ़ का डबल तीन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए क्या होगा, सत्ताईस नंबर बोल रहा है कि समरूपता कसौटी, ये दोनों समरूप है तो किस रूप में समरूप है, दो का डबल चार हो गया, ढाई का डबल पाँच हो गया और तीन का डबल छः हो गया, यानी कि इसकी भुजाएं जो है समानुपाती है, एक बटे दो है सभी का अनुपात, इसलिए कौन नियम से है, भुजाएं समानुपाती है, यानी एस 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 समरूपता नियम से हो जाएगा। आप लोग हम एस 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 समरूपता कसौटी पढ़ा चुके थे। अट्ठाईस नंबर सवाल क्या बोल रहा है, यदि ए बी सी और डी ई एफ में कोण ए बराबर कोण डी, कोण बी बराबर कोण एफ, कोण सी बराबर कोण ई है तो कौन सा यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ए बी सी है तो डी एफ ई, तो ए बी सी और D F E option number three में मिल रहा है, तीन को मार दिए टिक और आगे बढ़ जाइए। उनतीस नंबर क्या है देखिए, दो समरूप त्रिभुजों के भुजाओं का अनुपात दिया है, क्षेत्रफल का अनुपात निकालने बोला है, तो बस स्क्वायर कर दीजिए, चार का स्क्वायर सोलह, नौ का स्क्वायर इक्यासी, सोलह अनुपात इक्यासी, सही आंसर हो जाएगा उनतीस का चार number is the correct answer. Next तीस नंबर सवाल देखिए आप सभी के सामने है, एक समकोण त्रिभुज में कर्ण दिया है तेरह और एक भुजा है बारह, तो शेष भुजा की लंबाई, समकोण त्रिभुज मैंने बता चुका था आप लोगों को, पाइथागोरस थ्योरम बताया था आप लोगों को, भली भांति बताया, तो तीस का सही उत्तर हो जाएगा दो यानी कि पाँच, ठीक, ऑप्शन नंबर दो यानी कि पाँच सही आंसर हो जाएगा इसका। आगे देखिए इकतीस नंबर में दोस्तों डायरेक्ट ये तो मॉडल पेपर से ही भिड़ गया, मैक्सिमम क्वेश्चन लोग मॉडल पेपर से ही छपा था, कौन बी का मान निकालने बोला था जो कि नब्बे डिग्री हो जाएगा, समकोण त्रिभुज बनेगा, आप लोग इसको देख सकते हो बना के।
नेक्स्ट बत्तीस नंबर सवाल देखिए, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है दोस्तों, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है? व्यास होती है। कल ही मैंने आप लोगों को ये चीज़ पढ़ाया सारा चीज़। आगे देखिए, बिंदु P से किसी वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर है और केंद्र से P की दूरी 25 सेंटीमीटर है, तब वृत्त की त्रिज्या हो जाएगी। इसको सॉल्व करना भी मैंने आप लोगों को सिखा दिया था। तो 30 का सही उत्तर दोस्तों सात हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही हो जाएगा। और आगे देखिए चौंतीस नंबर, ये तैंतीस नंबर था, हाँ चौंतीस नंबर, एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है दोस्तों? अनंत हो सकती है, यानी कि अपरिमित रूप से अनेक स्पर्श रेखा होगा। चार नंबर सही हो जाएगा। पाँच नंबर की बात, सॉरी पैंतीस नंबर की बात करें दोस्तों, आपको ओ ए की लंबाई निकालने बोला है, तो ओ ए की लंबाई जब निकालोगे तो निकल कर चार आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल आप लोग का सही, यानी कि परम सत्य उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे छत्तीस नंबर सवाल की तरफ। छत्तीस नंबर देखिए क्या बोला है कि केंद्रीय कोण थीटा और त्रिज्या आर वाले त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल होगा। तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू पाई स्क्वायर है, थोड़ा घुमा के लिखा था, यहाँ देखिए थीटा बटे तीन सौ साठ है और पाई स्क्वायर भी, यानी कि ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही हो जाएगा। और आगे बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगला क्वेश्चन की तरफ, इसमें बोला है छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, तो इसका दोस्तों हो जाएगा एक सौ बत्तीस बटे सात सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अड़तीस नंबर देखिए क्या बोल रहा है, अड़तीस नंबर में दोस्तों है आप लोग का इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के चाप की लंबाई क्या होगी जो केंद्र पर साठ डिग्री का कोण आंतरित करता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि बाईस सेंटीमीटर। मैंने ये सवाल भी आप लोगों को करवाया था। उनचालीस नंबर सवाल देखिए, यदि सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल चौदह सेंटीमीटर स्क्वायर हो तो दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, बहुत आसान सवाल पूछा है, डायरेक्ट मॉडल पेपर से भिड़ा है, एक नंबर मारो बन जाओ हीरो और आगे बढ़ जाओ। चालीस नंबर सवाल जो कि अंतिम सवाल है आप लोग का, और I think दोस्तों ये सवाल जो है आप लोगों का, मुझे जितना लगा कि आप लोगों का इस सिलेबस में नहीं था, क्योंकि शायद ये बारह पॉइंट तीन का सवाल है, मैंने देखा नहीं अभी, बट मुझे ऐसा लग रहा है। चलिए इसका आंसर आप लोग निकालोगे तो पैंतालीस डिग्री हो जाएगा, आठ ताने हैं, ठीक है, इस प्रकार से आठ ताने था, इसको आठ गो घर है तो आठ को एक तीन सौ साठ से डिवाइड कर दोगे दोस्तों आप लोगों का पैंतालीस डिग्री निकल कर सामने आ जाएगा। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं। तो चालीस सवाल दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को समाप्त होता है और आशा करता हूँ आप सभी का एग्जाम बहुत बढ़िया गया होगा। कमेंट में जरूर लिखिएगा और संस्कृत एग्जाम की तैयारी में लग जाइए, इसके बाद इंग्लिश का एग्जाम है। चैनल पर जितने सर विद्यार्थी पहली बार हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए अपने एग्जाम की तैयारी करने के लिए और इसी प्रकार का हर एक वीडियो पाने के लिए। चलिए, so love you all, thank you, love you. अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।